उन्हें जन्नत को चकला बना दिया है, प्रोस्टिट्यूट का एरिया बना दिया है, मतलब मेरा शोहर मरेगा और मैं मर जाओंगी तो मैं उस 72 प्रोस्टिट्यूट की मैं सरदार्नी हो जाओंगी और मैं अपने अपने शोहर को एक एक करके उसको विस्तर गरम करने का सामान दूँगी मैंने पहले ही कह दिया यह बहुत बिटर ट्रूथ है बहुत अगली ट्रूथ है बहुत डिर्टी ट्रूथ है पर अभी इसी तरीके से मैंने ना मिलिया है मौलाना मुहम्मद साजिद रशीदी आपके ही पाकिस्तान की एंकर को उन्हों ने ये बात कहा था कि आप सफज जैंुक्षेट चननत मैं उन बहुत्र हुरों की सरदारनी होजाएंगी और उन्हों ने कहा भी कि तो मैं क्यूं क्यों को अप्रहों अपने खाविंद के पास मतलब अपने शौहर के पास यह आपके पाकिस्तान का ह्या है उसमें भी मुसल्मान बना था तो आप मुझे बताईए कि आकर तब मुसल्मान कहां मर जाते हैं, कहां मुँ में क्या ले लेते हैं तो जब उनकी मुँ से आवास क्यों ने निकलती है कि बॉलेवुड मुसल्मानों को क्यों बतनाम कर रहा है बॉलेवुड में जतने भी terrorism based के जितने भी आप इन में हमेरे निया को हुँआ है दिमाग में ये चीज़ डालते हैे आप हो इस हिसने दी है कि आप हमारे हिंदू भाईव और बेहनों को आप हमसे काफिर कहलाईगी का आख जिस हिंदू के प्लेट पर मैं बैट करके खा रही हूँ वह मरेगा तो क्या मेरी जुबान से निकलेगा कि पीनारे जहन्नम मैं नहीं बोलूंगी मेरे सनातनी भाईव के लिए मेरे हिंदू भ करने को तयार हूं लेकिन मैं इस शर्यांत्र को बंद करने के लिए मैंने ठाल दिया हमारा पंजाब क्यूं परिशान है आपके पाकिस्तान का बॉर्डर है और वहां से ड्रग्स आता रहता है इसलिए हमारा पंजाब परिशान है आपके पाकिस्तान में चार शादियां धडल ने लगा और मेरी उम्र हुई मेरी मक्चॉरिटी हुई तो मैंने 2017 में सुप्रिम कोट में जाकर चिलाया और सारे डिबेट्स पर बैठ कर कहा कि मैं नहीं होने जो तो पाकिस्तान में ना अपॉजिशन अच्छे है और ना ही सरकार अच्छी है पाकिस्तान में अगर शाजिया बत्सों के दिमाग में यह ठूस रहे हैं कि हिंदू काफिर है निंदू जो है वह दुश्मन है यह मुसलमा लाग्य हो तो तुम शादी करोगे मतलब एक काफिर को तो मुसल्मान बनाऊगे के साथ भहत्तर हुरों को relate किया जाता है इसके अंदर कुछ नाम हमारे सामने आये जैसे असामा बलागन हो गया, अजमल कस्थब हो गया, हाफस साइद हो गया, इस तरहां के कुछ नाम जो हमारे सामने आये उनको देखते हुए हम समझ नहीं पारे हैं, अभी तक अवाम कंफ् स्टेशल की लिए इंड़प राभव है उसे इंड़मिनन का इंड़प रही है? यह लिए उसाल की जाया है? हिंडी निएम्विने का रहा है इंड़प डि जह रहे हैं? इस्ट मुसलीं जायम प Dennis e Calmda आपके ही पाकिस्तान की एक आंकर है जिनको मौलाना मौमध साजित रशीदी ने कहा था कि बहत्तर हुरे मर्दों को आसमान पर मिलेंगी जो वर्जिन होगी जिनकी वर्जिनिटी ब्रेक नहीं होई होगी और आप मतलब जैसे आपके शादी मेविश हो जाएगी किसी मर्से औ जब वो मर जाएगा और आप मर जाएगा तो उसको आसमान पर बहत्तर हुरे मिलेंगी और उस बहत्तर हुरों की सर्दार आपको देखिए हध्यत जो है न अब मैं थोड़ा सही से बताती हो आपको कि हध्यत यह कुरान नहीं कह रहा है बहुततर औरों के बारे में कुछ नहीं कहा है हमारी जो किताब है जो रम्जान में लैलतुल-खदर में जो नाजल होई थी जिस तीस पारे पर इस पूरे इसलाम को चलन चाहिए जिस तीस पारे पर इस दुनिया के थारे मुसलमान को चलना चाहिए जिस कुछ दिन पहले क्राउंड प्रिंस सौदी अर्भीया ने कहा है किवी सर्फ पाय को मानेंगे उस तीस पाय कई को के बियोंडacia कर आप कर के हमारे हिंदुस्तान में नहीं करता है पर हदियत जो है वो 72 हूरों का जिक्र करता है और कहता है कि paradise मतलब जन्नत में मर्दों को 72 हूरे मिलेंगी जो virgin होंगी और जिसको आप eternal और physical satisfaction के लिए रख सकते हैं और जो बीविया होंगी वो उस 72 हूरों की सरदार होंगी मतलब eternal और physical satisfaction कराने के लिए हम अपने शोहर के पास एक एक हूर करके भेजेंगी मतलब वो paradise नहीं है वो जन्नत नहीं है वो चकला खुल गया है वो prostitute area खुल गया है क्योंकि जन्नत को जिस तरिके से हमने डिसक्राइब खुरान में बढ़ा हमने जो खुरान में सीखा हमारे बड़े बुजर्गों से जो हमने सीखा के जन्नत क्या होता है जन्नत के बारे में सुन करके बच्चे से बच्चा जूट बोलना बंद कर देता है गलतियां करना बंद कर देता है कि हम मरेंगे तो हमको जहन्नुम के आग में जलाया जाएगा अगर हम जूट कहेंगे, हम गलत कहेंगे, किसी के दिल को दुखाएंगे किसी का माल दौलत लूटेंगे तो हमको जहन्नम में आग में जलाया जाएगा और अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमको जन्नत बेजा जाएगा लेकिन ये मुलवी मुलाओं ने जन्नत को चकला बना दिया है प्रोस्टिट्यूट का एरिया बना दिया है मतलब मेरा शोहर और मैं मर जाओंगी तो मैं उस बहतर प्रोस्टिट्यूट की मैं सरदार्नी हो जाओंगी और मैं अपने शोहर को एक-एक करके उसको बिस्कर गरम करने का सामान दूंगी मैंने पहले ही कह दिया यह बहुत बिटर ट्रूथ है बहुत अगली ट्रूथ है बहुत डिर्टी ट्रूथ है पर अभी इसी तरीके से मैंने नाम लिया है मौलाना मुहम्मद साजिद रशीदी आपके ही पाकिस्तान की एंकर को उन्होंने यह बात कहा था कि आप जन्नत में उ तरदार नहीं हो जाएंगी और उन्होंने कहा भी था कि तो मैं क्यों हो जाओंगी तो उन्होंने कहा कि आप भेजेंगी इन हुरों को अपने खाविंद के पास मतलब अपने शोहर के पास यह आपके पाकिसान का ही मैं बता रही है जो वो हिंदुस्तान में गंद की उल्टिय के हैं देखिए कोई भी मुल्ला मौलवी बलातकारी मुसलमान को कभी भी नेगेटिव नहीं बोलता है कोई भी मुल्ला मौलवी जो मर्द तलाख देता है उसको नेगेटिव नहीं बोलता है आज देखिए फिर से जैसे दा कश्मीर फाइल में एक बिटर प्रूथ दिखाया गया तो सबको बहुत प्रॉब्लम हो गया उसी तरीके से 72 हुरों में मुसलिम कम्यूटी का एक असली चहरा दिखाया जा रहा है तो लोगों को बड़ी तकलीफ हो रही है पर मेरा कहना है कि भाई जब बॉलिवुड में मुसल्मान एक्टर जब टेरिस्ट बनते हैं या हिंद अपना मुसल्मान नाम रखते हैं तब यह मुसल्मान मौलवी मुल्ला और यह लुंगी टोपी वाले ताड़ी वाले जो लुंगी के अंदर चड़ी नी पहनते हैं वह वाले इन की मत मारी जाती है तब यह सामने क्यों नहीं आते तब तो बड़ा कूद कूद करके फिलिम देखने के लिए जाते हैं आप देखिये बहुत पुराने पिछले में चले जाएगे तब आक के उम्र भी बहुत कम होगी और मेरी बहुत कम होगी बहुत पहले मूवी आईटी मैचिस जिसमें चार लड़के सिट्वेशन के आधार पर कश्मीर में उन्होंने टेररिसम एक से वो टेररिस्ट बन दया था उसके बाद पिर आई थी आमिर खान की फना जिसमें वो टेररिस्ट बना थो और वो मुसल्मान बना था इविन तावीज वावीज भी पहनता था जो हमारे कुरान में तावीज का कोई मसला ही नहीं दिया है उसके बाद पिर सैफ अली पटोधी परिवार के नवाव साहब की फ्लिम आई थी उनकी अपनी बीबी के साथ करीना कपूर के साथ कुर्बार जिसमें वो टेरिस्ट बनेती हो और पूरा फैमिली जो था वो मुसल्मान था तब आपकी जबान क्यों बंद हो जाती है तब आप क्यों नहीं इनको रोकते हैं तब आ आया नहीं इस तरीके की मूवी बनाने के लिए को किसी टेररिस्ट का नाम राम तो रखा नहीं गया तो बॉलिवोड में जब ऐसी ऐसी मूवीज आती है तब मुसल्मान कूद के जाकर देखते हैं देखिए मिशन कश्मीर आया था जिसमें रितिक रोशन और प्रिसेजंट उसे हावास क्यों ने निकलती है कि बॉलेवुड मुसल मानों बदणाम कर रहा है बॉलेवुड में जितने भी टेर्रहिजम बेस्ट कैजिए भी फिल्म आते हैं उसमें मुसलिम केरेक्टर टेरिस्ट क्यों दिखाया जाता है तब नहीं बोलते है ।क विस स्टोरिय आती ह पर दा केरला स्टोरी किया और अबारे सामने बहत्तर हुरों की बात हुए इसी तरह अब ने बॉलवूर का जिकर किया कि एक बॉलवूर में में मुसलिम्स को जो है ना कर्भान मुवी की बात कह रही हूँ तो यह सारी मुवी जब आई ती और जिसमें मुसल्मान को तर्रिरिस्ट दिखाया गया था तब तो कॉंग्रेस की सरकार यहां हुआ करती थी और तब तो ऐसा कुछ बात भी नहीं था ऐसी कोई बात नहीं थी तो मैं यह कहना चाह रही कि आज़ तो कोई नई बात है ने यह तो बहुत पुरानी बात है यह तो शायद 1994 की बात है जब यह मैचस मुवी आई थी और मुसल्मानों को तर्रिरिस्ट दिखाया गया था उसके बाड़ पर कई मुवीज ऐसी आई है जिसमें यह दिखाया गया है कि तुम जिहाद के न चलेगा भाई, जबके कुरान तो ये 72 गुरूं के बारे में बोलता ही नहीं है, हदीस बोलता है, आपने हदीस को अपने तरीके से twist and turn करके लिखा है, तो हम सारे मुसल्मान उसको माल लें, ये तो हम मानेंगे नहीं, देखिए, कुरान में 41 बार, पूरे कुरान में 41 बार जि खाबू रखे, कुछ गलत ना करे, अपने दिल और दिमाग पर खाबू रखना भी एक जिहाद है, उसके बात कहा गया है, बिल लिसान, मतलब अपने जुबान पर खाबू रखे, जुबान से ऐसी कोई बात ना निकले, जिससे किसी को भी दुख पहुंच जाए, या किसी क बुरा हो जाए, उसके बात कहा गया है, बिल याद, मतलब अपनी हातों पर खाबू रखे, आपकी हातों से कोई एक ऐसा शिर्क और गुना नहीं होना चाहिए, जिससे किसी को भी तकलीफ हो, यहाँ पर यह डिस्क्रिप्शन नहीं दिया गया है, पुरान ने यह नहीं कहा कि हिंडू को कर दो, मुसल्मान को मत करना, सिक को कर देना, इसाई को मत करना, यह नहीं कहा गया है, सिर्फ कहा गया है, कि इन चीजों पर आपको खाबू रखना है, और तब चौथे पर कहा गया है, बिल सया, मतलब सौर्ड, तो यह जितने मुसलिम कम्यूनिटी वाले हैं, यह चोथे जिहाद के मतलब को मानने को तैयार है पर खुरान ने जो तीन और जिहाद का मतलब बताया है उसको मानने को तैयार नहीं है जब देखो तलवार लेकर खड़े हो जाते हैं आप मर्दों को यह शिखाने तो नहीं घुसा था कि तुम तलाग मत निया कर तो क्युक्त को तलाग के लिए सफिम capacities करता ये नहीं कि... मुसलमान को बलक्कार नहीं करना चाहिए, क्युक्त क्यू當 ने पाप कहाँ है, सिन नहीं कहाँ है.. वो घुसा बंबारूद लेकरके और बंदूप लेकरके ना छोटा देखा ना बड़ा देखा ना हिंदू देखा ना मुसल्मान देखा ना विद्वा देखा ना प्रेगनेंट देखा उसने बस गोली चलाना स्टार्ट कर दिया और ना जाने कितने लोगों को उसने मार गिरा तो ये कह रहा है कि हमारा कुरान ये तो नहीं कह रहा है हमारा कुरान और ये जो मौलाना मुहम्मद साजिद रशीदी है या इस टाइप के जितने भी चिटिंग बाज मौलाना है इनको ये अथॉरिटी किस पेर मुर्शिद ने दिया है किस किस आयत ने दिया है किस खुरान में दिया है कि आप मुसल्मान खौम में मर्दों को तबह बरबात कीजिए बहत्तर होरों को बहत्तर वर्जिन होरों का लालच दे करके किसमें आपको यह देखिए आज वो सिट्वेशन और सिनारियो रहा नहीं है जब हम क्लेवेज वाली मुवी देखे जब हम प्यार महबत वाली मुवी देखे जब हम पेड़ों के आगे पीछे डोल करके गाना गाने वाली मुवी देखे जनता और पप्लिक इस मूड में है कि हमने तो बस अब जानना है कि क्या सच है और क्या जूट है तो यह तो 72 होरों वाला जो फंडा है यह कंप्लीटली जूट है अगर किसी मुलाना के पास कोई एक ऐसी आयत है जो कुरान से वो निकाल करके मुझे दिखा सकता है कि कुरान ने वरजिन 72 होरों का लालज मर्दों को दिया है तो मैं उनसे कंप्रेंटेशन में और आर्ग्यूमेंट में बैठने को तयार हूँ यह मुलाओं ने हिंदुस्तान के मुसल लोग पब्लिक अवयर होता है तो इनको बड़ी मिर्ची लग जाती है दकेरला इस स्टोरी में अगर यह बताया गया है कि हिंदू लड़किया थोड़ा सा परहेस करें मुसलमान लड़कों से थोड़ा परे रहे हैं तो क्या गुना हो गया क्या पाप हो गया है आप मुसल्मान लड़कियों को तलाग देने में तीन सेकंड लगाते हैं तो हिंदु लड़कियों पर अत्याचार करने में आपको कितना समय लगेगा कुछ भी समय नहीं लगेगा मैं विश आपके साथ ही बैठ करके मैंने डिबेट किया है गारला स्टो है लेकिन तीन उसमें चार चार चीजों में उसको बाटा गया है जिसमें तीन बात अलग अलग चीजों पर बंदिश्य दिखाई गई है आपके दिल पर बंदिश्य दिखाई गई है आपके दिमाग पर बंदिश्य दिखाई गई है आपके हाथ पर बंदिश्य दिखाई यह मुल्ला मौलवी जो मद्रसे में बच्चों को कौरान पढ़ाते हैं म सीजह को अंग्रेजी स्कूल में क्यों भेषते हैं कैतलेडि की स्कूल में असेम्ली में तो बाइल पढ़ाया जलता है आप अगर इतने बड़े खुरान के परहिजजगार हैं आप इतने बड़े इस्लामिक हैं, तो आप अपने बच्चों को अंग्रेजी स्कूल में क्यों भेशते हैं, आप उसी मदरसे में क्यों नहीं बैठाते हैं, उसी मदरसे में भात और आलू क्यों नहीं खिलाते हैं, आपके बच्चें अंग्रेजी स्कूल में पढ़ेंगे, औ कुछ फी नारे जहन्नम है। अरे हिंदु काफिर है , हिंदु हिंदु मरेगा जहन्नम जाएगा। हिंदुहें कुछ रखने ही है? क्यों الر invent कि में दिमाग में इस चीजे डा prose है? आप को इस ऐडियो इस हिंदुस्तान में हम हिंदुों के साथ एक प्लेट पे खाते हैं, इस हिंदुस्तान में हिंदुों के साथ हम बोलते हैं, बैठते हैं, हसते हैं, रोते हैं, अपने दुख को, अपने खुशी को हम बाढ़ते हैं, आप कोई अथोरिटी किसी ने नहीं दिया है, कि आप हमार करने के लिए मेरे दोस्तों के लिए मैं फिनारे जहनम नहीं बोलूंगी चाहे कुछ हो जाओ मेरे फत्वा जारी हो चाहे मुझे दुबारा कलमा पढ़ना पड़े भर जाओ जीजए य४ अगुरी करके युझ पैर पर लड़ने यहें मुति लिए भी देख माल्वी मुला का यहां कि यहीं भी मुटनाफलि को में है। कि बहुते हैं। क्या opposition strong नहीं है क्योंकि वहां तो Hindu religion है on another hand side tie हो जाता है यहां पर नहीं है इसमें इसमें सच है कि हमारे हिंदुस्तान में second majority 14% मुसल्मान है माइनुरिटीज में तो जैन सिक्स सब आते हैं पर 14% majority population मुसल्मानों की है पर by the grace of God Allah का लाख लाख शुकर है कि हमारे इस हिंदुस्तान में हम जैसे लोग भी यहां पर हैं जो जुबान खोल करके दुरनीतियों को और गल्टियों को चिला चिला कर बूरते हैं देखे आज आ पुष्ट दरपुष्ट आप निकालिएगा तो हिंदुस्तानी ही निकलेगी और कहीं से नहीं निकलेगी कुछ लोग मेरे नाना पर नाना दादा पर दादा निकालिएगा तो बहुत जादा तो दिल्ली का जनम निकल जाएगा पर इसके इलावा और कहीं भी कहीं कभी नह तो मैं ये कहना चाहती हूं कि हिंदुस्तान में ऐसे मुसल्मान भी है जो रियालिटी को सामने रखने की हिम्मत रखते हैं, जो सच बोलने की हिम्मत रखते हैं, और पाकिस्तान खुद को इसलामिक कंट्री बोलता है, पाकिस्तान खुद को कहता है कि वो खुरान पर चलता है अगर वो खुरान पर चलता तो इमरान खान के घर से कोकी ना नुकलता अगर वो खुरान पर चलता तो इमरान खान ओरतों को बद नजर से नहीं देखता अगर पाकिस्तान खुरान पर चलता तो जो हिंदू पाकिस्तान के वहाँ पर शांती से रह रहे हैं उसको घर से निकाल कर मारा पीटा नहीं जाता अगर पाकिस्तान वाके में तीस पारे पर चलता तो वहां पर मंदिर नहीं तोड़ी जाती अगर पाकिस्तान वाके में कुरान पर चलता तो आप जैसे मुसल्मान इंटेलिजेंट लड़कियों को दंगों में घर के अंदर बंद नहीं होना पड़ हैं उस बेहायाई का अगर मैं शिजरा खोल कर बैठूं और इतिहास के पन्ने को उलटना स्टार्ट कर दूं तो शायद ये डिबेट आदे घंटे में कंप्लीट नहीं होएगा हम लोगों को कम से कम 72 घंटा बैठना पड़ेगा क्या पाकिस्तान में मुसल्मान की मेजॉरिटी ही ज्यादा है मुश्किल से 5% हिंदू होंगे जो हर वक्त अत्याचारित होते रहते हैं हमारे कान में भी ये बाते आती रहते हैं अब आप मुझे बगाईए कि क्या पाकिस्तान के मुसल्मान शराब नहीं पीते क्या पाकिस्त की तौक्षान का बॉर्डर और वहां से ड्रक्सा आता रहता है इसलिए हमारा पंजाब परेशान है आपके पाकिस्तान में चार साथियां धढलें से होती है को प्रेंड को रोक्तinkर अब करने केरिया हमारे हिंदू्स्तान में जब तल Copper का उस्षार पर में दुटने लगा fiznym मुसल्मान औरतों के आलेंटिफिकेशन के साथ कितना गंदा खेलवाण में नहीं हो तो पाकिस्तान में ना अपॉजिशन अच्छे है और ना ही सरकार अच्छी है पाकिस्तान में अगर शाजिया मरें जैसी औरते होंगी तो पाकिस्तान की महिलाएं कुद को कभी सेफ नहीं कभी नहीं फिल करेंगे आज हमारे हिंदुस्तान में अपीजे अब्दुलकरार को क्यों वैल्यू दिया जाता है उनको हिंदुस्तान का प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्यों बनाया गया क्यूंकि वो संविधान मानते थे क्यूंकि वो एडूकेटेड आदमीते वो गलत को गलत और सही को सही बोलना जानते थे आज नाजिया इलाहे खान मुसल्मान है पर वो गलत को गलत बोलना और सही को सही बोलना जानती है उसको किसी चीज़ का डर नहीं हर रोज मेरे पास धंकिया आती है हर रोज मेरे को धंकी दिया जाता है कि मेरा रेप कर दिया जाएगा म एक हजार एक हजार ओडियो क्लिप्स मैं आपको सुना सकती हूं मैंने कई चानल से सुनाएं भी है कि देखिए इस तरह के किसे गाली गलोज मुसल्मान कर रहा है मुझे लेकिन मैं डगती नहीं क्योंकि यही खुरान और यही सम्मिधार ने मुझे ताकत दिया है कि मैं सच के साथ खड़े रहूं और जूट का पर्दा फाश कर नाजिया जी जो चौन फिद्स ही अंदर मुसल्मान बेटी हो कि आपको मिला या को दिया जारा आपको लगता है कि हर देश में मुसल्मानों की बेटियों को दिया जाता है ताकि वो एपनी सेफ़्टी कर से किए पनी सेक तो मुझे नहीं पता लेकिन पाकस्तान की निजर में इमिज बहुत कंसर्वेटिव साइए कि वहां पे लोग अजादी से नहीं रहते हैं वहां मुसल्मानों को दबाया जाते हैं अगर यही सारी चीजे अगर आज हम देखे तो हमारे पाकस्तान के अंदर हो जिस तरह से आप अगर थे आप वहां बैठके बोल कि एवन में आप से बात कर रही हूं मैं आपको इण को इन्ग को कर रही है कि अगर है कि डिए थेरा गयादा दूत है कितना बड़ा देखे जाते हने कर लुकि कश्मीर की बचसे बचतर हालात तब तक रही जब्क पार्ग दब के सरकार की कश्मीर में हिंदू जजजस को, मेजिस्ट्रेट को गोली से मार दिया जाता था, कश्मीर में पंडितों की बेटियों को बेयाबरू किया जाता था, पंडितों की बेटियों को, कश्मीर में मुसल्मानों ने बहुत सारे नारे लगाया थे, आजाद कश्मीर का नारा लगाया जो हिंदू बॉआ करते थे उनको इंडियन दॉक्स बोला जाता था, लोगों को सरे आंग मारा जाता था, किसी तरीके के कोई खानून को एकसेप्ट नहीं किया जाता था, आजात कश्मीर का जंडा बना करके वहां पर हिंदुस्तान के जंडे को निकाल करके जमीन पर फेक द जाता था और आजात कश्मीर का जंडा लगाया जाता था, बहां पर लाई लहा का नारा लगाया जाता था, लेकिन आज 370 हटने के बाद कहां गए वो पत्थरवाज, कहां गए वो आतंगवादी, कहां गए वो टेररिस्ट, जो कभी ये इर्जाम लगाया करते थे, कि हम सब कहां है, हिंदोस्तान की आजादी में जो लगु बहाये हैं बिनोए बादलते हैं,